आज हम बात करेंगे कक्षा दस विज्ञान विषय से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों की। ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट होंगे और आपकी परीक्षा में आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए इन सभी प्रश्नों को आप ध्यानपूर्वक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बोर्ड परीक्षा की बेहतर तैयारी के लिए आप चाहें तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी चेक कर सकते हैं। वहां पर आपको कक्षा बारह और कक्षा दस से संबंधित कई सारे वीडियोज मिल जाएंगे जो आपकी परीक्षा के लिए हेल्पफुल साबित होंगे। आपके मन में बोर्ड परीक्षा से संबंधित कोई भी कमेंट हो तो बेझिझक कमेंट करिएगा। हम शुरुआत करेंगे यहाँ से पहले प्रश्न की। हमारा पहला प्रश्न होगा, प्रत्येक मनुष्य का रक्त प्रत्येक मनुष्य को नहीं दिया जा सकता है, यह किसने कहा? मेंडलीफ ने कहा, लैंड स्टीनर ने कहा, वाटसन ने कहा या फिर मेंडल ने कहा? सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा लैंड स्टीनर ने कहा था प्रत्येक मनुष्य का रक्त प्रत्येक मनुष्य को नहीं दिया जा सकता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न होगा, पादप में जाइलम किसके लिए उत्तरदायी है? ऑक्सीजन का वहन के लिए, भोजन का वहन करने के लिए, जल का वहन करने के लिए या फिर एमिनो अम्ल का वहन के लिए उत्तरदायी है? सही उत्तर क्या हो गए हो जाएगा? जल का वहन करने के लिए उत्तरदायी है पादप में जाइलम। हम आगे देखेंगे पादप में जाइलम किसके लिए उत्तरदायी है? जल का वहन के लिए। हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न होगा, श्वसन क्रिया से मानव शरीर में क्या होता है? ग्लूकोज का ऑक्सीकरण, प्रोटीन का निर्माण, ग्लूकोज का निर्माण या फिर कोशिकाओं का निर्माण। सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा ग्लूकोज का ऑक्सीकरण। श्वसन क्रिया से मानव शरीर में ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है। हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न होगा, मस्तिष्क निम्न में से किसके लिए उत्तरदायी है? हृदय स्पंदन के लिए, सोचने के लिए, शरीर का संतुलन के लिए या फिर उपरोक्त सभी के लिए। यानी मस्तिष्क किन चीज़ों के लिए जाना जाता है और किन चीज़ों के लिए उत्तरदायी होगा ये आपको बताना है, किन चीज़ों के लिए उपयोगी है ये कह सकते हैं। यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी के लिए। यानी मस्तिष्क की बात करें तो हृदय स्पंदन के लिए भी उत्तरदायी है, सोचने के लिए भी हम दिमाग से काम लेते हैं और शरीर का संतुलन करने के लिए भी मस्तिष्क का मस्तिष्क की आवश्यकता होती है, मस्तिष्क की उपयोगिता होती है। हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या हो जाएगा, बोमेन संपुट किसका भाग होता है? वृक्क का, यकृत का, उदर का या फिर अग्नाशय का। सही उत्तर क्या होगा ये आपको बताना है। यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? वृक्क का। जो बोमेन संपुट होता है ये वृक्क का भाग होता है। हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या होगा। मैं इसमें सिर्फ आपको एक, मैं ये कह सकता हूँ सिर्फ आपको प्रश्न और उनके उत्तर बता रहा हूँ ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्नों को समझ पाएँ और याद कर पाएँ। और विस्तार के लिए मैं अभी लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की भी चर्चा करूंगा, उसमें आप इन सभी चीज़ों को दोबारा से समझ पाएंगे। और अगर निरंतर वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल पर जरूर क्लिक करिएगा ताकि हमारे जो भी वीडियो हैं आप तक पहुंच सकें। हम यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न क्या हो जाएगा।
वृक्कों का क्या कार्य होता है? श्वसन, परिवहन, उत्सर्जन या फिर पाचन? सही उत्तर होगा उत्सर्जन। वृक्कों का क्या कार्य होता है? उत्सर्जन। अगला प्रश्न होगा, किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण रक्त का रंग लाल होता है? यानी हमारा जो खून का खून लाल क्यों होता है, ये आप समझिएगा। हमारा जो खून होता है ये लाल क्यों होता है, किस प्रोटीन के उपस्थिति के कारण ये लाल होता है, ये आपको बताना है। आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग जो होता है, खून का रंग जो होता है, रंग जो होता है ये लाल होता है। हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, हीमोग्लोबिन का क्या कार्य होता है? रुधिर को रंगहीन करना, जीवाणुओं को नष्ट करना, ऑक्सीजन का परिवहन करना या फिर प्रजनन में सहायक। सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा ऑक्सीजन का परिवहन करना। हीमोग्लोबिन का कार्य जो होता है ऑक्सीजन का परिवहन करता है। हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, इंपॉर्टेंट है ये भी प्रश्न, रक्त में ऑक्सीजन की कमी के कारण लाल रक्त कणिकाओं का कणिकाओं में कौन सा रोग उत्पन्न हो जाता है? हीमोफीलिया, अल्प रक्तता, वर्णांधता और या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर क्या होगा? हीमोफीलिया। रक्त में ऑक्सीजन की कमी के कारण लाल रक्त कणिकाओं में हीमोफीलिया हो जाता है, हीमोफीलिया नामक रोग हो जाता है। आपसे दीर्घ इसमें अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में भी ये ये सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यानी जो भी मैं बहुविकल्पीय प्रारूप में प्रश्न बता रहा हूँ ये आपसे लघु उत्तरीय में भी पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट हैं। इनको चाहे तो आप परीक्षा से पहले एक बार और देख लीजिएगा या फिर आप चाहे तो स्क्रीनशॉट के रूप में भी रख सकते हैं। हम आगे आगे देख लेते हैं। हमारा अगला प्रश्न होगा, प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से निकलती है? जल से, पर्णहरित से, शर्करा से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड से। सही उत्तर क्या होगा? जल से। यानी प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होने वाली ऑक्सीजन निकलती है जल से। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपकी परीक्षा में पूछी जा सकती है। हम आगे देखेंगे, फेफड़ों से शुद्ध रक्त कहाँ आता है? बाएं फेफड़ों में। यहाँ पर फेफड़ों से शुद्ध रक्त कहाँ पर आता है ये आपको बताना है। बाएं निलय में, बाएं अलिंद में, दाएं निलय में या फिर दाएं अलिंद में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। दाएं बाएं अलिंद में सही उत्तर हो जाएगा। फेफड़ों से शुद्ध रक्त जो है बाएं अलिंद में आता है। अगला प्रश्न होगा, निम्नलिखित में से कौन एक केवल जंतुओं में पाया जाता है? श्वसन, वृद्धि, तंत्रिका तंत्र या फिर हार्मोन। सही उत्तर क्या होगा? तंत्रिका तंत्र। अगला प्रश्न होगा, क्लोरोफिल किसे अवशोषित करता है? प्रकाश ऊर्जा, जल, खनिज पोषक या फिर ऑक्सीजन। सही उत्तर क्या होगा? प्रकाश ऊर्जा। क्लोरोफिल जो है प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आवृत बीजी आवृत बीजी पौधों में नर जनन अंग क्या होते हैं? बीजांड, जायांग, पुमंग या फिर पराग नलिका। सही उत्तर क्या हो जाएगा? पूरा पुमंग। आवृत बीजी पौधों में नर जनन अंग जो होते हैं पुमंग बोलते हैं उनको। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। द्विनिषेचन किसमें पाया जाता है? आवृत बीजी पौधों में, सभी जीवों में, सभी पादपों में या फिर केवल जलीय पौधों में? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आवृत बीजी पौधों में द्विनिषेचन पाया जाता है। हम आगे देखेंगे। अगला प्रश्न होगा, पुष्प के कितने भाग होते हैं? दो, चार, छह या फिर आठ। सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? चार। मैं चाहता हूं कि आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को कवर कर पाएँ, क्योंकि आपकी परीक्षा भी नज़दीक है और आपको अन्य सब्जेक्ट की भी तैयारी करनी है। ये सारे प्रश्न आप जल्दी से देखेंगे और मैं इतना ज़रूर कहूँ कहना चाहूँगा क्योंकि मैं बहुत लंबे वीडियो जो नहीं बना रहा हूँ, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को आप तक पहुँचाने का प्रयास करता हूँ और लगभग आपका जो भी विज्ञान विषय का पाठ्यक्रम उसको कवर करने का प्रयास कर रहा हूँ। और सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। हम यहाँ पर आगे देखेंगे, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? चार। हम आगे देखेंगे, एड्स का कारण क्या होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या फिर प्रोटोजोआ। सही उत्तर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। सही उत्तर होगा विषाणु। हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, डीएनए कहाँ पाया जाता है? डीएनए कहाँ पाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। डीएनए कहाँ पाया जाता है? केंद्रक में, कोशिका में, केंद्रक द्रव्य में या फिर कोशिका द्रव्य में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। डीएनए डीएनए कहाँ पाया जाता है? केंद्रक में। इसका पूरा नाम क्या होता है? डीऑक्सीराइबोसोम न्यूक्लिक अम्ल। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, परागकण कहाँ पाए जाते हैं? बाह्य दल में, बीजांड में, परागकोश में या फिर अंडाशय में। सही उत्तर क्या हो जाएगा? परागकोश में। परागकण जो है परागकोश में पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हम आगे देखेंगे, निषेचन के बाद अंडाशय किसमें बदलता है? फल में, बाह्य दल में, पुंकेसर में या फिर बीजांड में। सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा निषेचन के बाद अंडाशय फल में बदल जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पराग नली में नर युग्मक की संख्या कितनी होती है? एक, दो, चार या फिर पांच। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। हम आगे देखेंगे, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? दो। पराग नली में नर युग्मक की संख्या दो होती है।
और मैं आपको बता दूं, जितने भी मैं प्रश्न कवर कर रहा हूं ये इंपॉर्टेंट है और आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। यानी जो भी मुझे लग रहा है कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं उन्हीं को मैं आप तक पहुंचा रहा हूं वीडियोज़ के माध्यम से, क्योंकि आपके पास बहुत सारे प्रश्न होंगे और अन्य सब्जेक्ट भी हैं तैयार करने के लिए। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, क्योंकि मैं बहुत लंबे वीडियो जो नहीं बनाता हूँ। आप लोगों ने देखे भी होंगे, पीछे भी वीडियोज देखे होंगे। बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा बनाने का कोई मतलब भी नहीं बनता, और क्योंकि अन्य सब्जेक्ट भी आपको तैयार करने रहते हैं, इसलिए कम समय में ज़्यादा प्रश्नों को, ज़्यादा प्रश्नों के साथ मैं आप तक पहुंचाता हूं वीडियोज़ को। हम यहाँ पर आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या होगा। अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। केंद्रक का निर्माण किससे होता है? डीएनए से, आरएनए से, प्रोटीन से या फिर न्यूक्लियोप्रोटीन से? सही उत्तर क्या होगा? न्यूक्लियोप्रोटीन से। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। मेंडल ने आनुवंशिकता का प्रयोग किस पौधे पर किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न। अनार, सेब, मटर या फिर टमाटर? सही उत्तर हो जाएगा मटर। मेंडल जो थे इन्होंने आनुवंशिकता का प्रयोग किया था मटर पर। और यहाँ पर कभी-कभी आपसे परीक्षा में पूछ लिया जाता है मेंडल का पूरा नाम बताइए, ग्रेगर जॉन मेंडल। हम आगे देखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सारे। जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जोहानसन ने, मेंडल ने, बीजमान ने या फिर न्यूटन ने? इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे। जोहानसन ने जीन शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम जोहानसन ने किया था। आगे देखते हैं, मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? चौवालीस, छियालीस, अड़तालीस या फिर पचास? उत्तर होगा छियालीस। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस। हम आगे देख लेते हैं, जीव जातियों की उत्पत्ति पुस्तक किसने लिखी थी? लैमार्क, डार्विन, लीनियस या फिर पियाजे ने? कहीं कहीं पर हो सकता है आपसे ये भी पूछा जाए जातियों की उत्पत्ति और जीव जातियों की उत्पत्ति या फिर जीव जाति की उत्पत्ति, इस इसे लेकर आप कंफ्यूज मत होइएगा, एक ही चीज़ें हैं। यहाँ पर हम देख लेंगे जीव जातियों की उत्पत्ति पुस्तक जो है डार्विन ने लिखी थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और चार्ल्स डार्विन इनका पूरा नाम है। डार्विन का पूरा नाम क्या है? Charles Darwin. और ये सारे प्रश्न थे आपकी परीक्षा से संबंधित। ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट जरूर करिएगा। और आपके मन में कोई भी कमेंट है बोर्ड परीक्षा से संबंधित विषयों से लेकर या फिर तैयारी से संबंधित आपके मन में कोई भी कमेंट उठ रहा है तो बेझिझक कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करिएगा।